नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का। दोस्तों, haryana_police constable का रिज़ल्ट है वो कब आएगा, एसआई की ज्वाइनिंग कब होगी, एएलएम का रिज़ल्ट कब आएगा और फीमेल कांस्टेबल और क्लर्क का रिज़ल्ट दोबारा आना है वो कब तक आएगा, ये सारी जानकारी आज हमें दी है चेयरमैन साहब ने। तो एक चेयरमैन साहब का लाइव इंटरव्यू हुआ है, उसमें जो जो जानकारी दी गई है वो मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ। तो यदि आप कंप्लीट डिटेल जानना चाहते हैं तो इस वीडियो को अंत तक ज़रूर देखें। दोस्तों, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आप सभी से रिक्वेस्ट करूंगा, इस वीडियो को लाइक ज़रूर करें और अपने दोस्तों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। और जो साथी इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को प्रेस कर लें ताकि आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको समय पे मिल सके। तो चलिए दोस्तों, देख लेते हैं क्या नई खबर आई है। तो दोस्तों, सबसे पहले मैं आपको बता देता हूँ, जो haryana_police पुरुष और महिला सब इंस्पेक्टर की ज्वाइनिंग है वो कभी भी संभव है। हरियाणा कर्मचारी चयन आयोग ने पुलिस महानिदेशक महानिदेशक को लिखा पत्र, यानी कि जो मेल और फीमेल एसआई की भर्ती है उसकी ज्वाइनिंग कभी भी हो सकती है, उसका पत्र लिख रखा है। आईटीआई के कुछ पदों के परिणाम में होगी देरी। और यहाँ पे आपको दिखा देता हूँ, पुरुष सिपाही पद का परिणाम घोषित होने में समय लगेगा और एएलएम का पद जो परिणाम है वो जल्द जारी हो सकता है। चेयरमैन साहब ने बताया कि पुरुष सिपाही पद का परिणाम घोषित होने में समय लगेगा। उन्होंने कहा कि एएलएम का परिणाम जल्दी जारी हो सकता है क्योंकि प्रदेश सरकार ने स्पष्टीकरण प्रदेश सरकार को स्पष्टीकरण भेज रखा है कि अगर किसी पद के लिए हायर क्वालिफिकेशन है तो उस उम्मीदवार को योग्यता में माना जाएगा। तो दैनिक सवेरा ने यह भी पूछा था कि इकतीस मार्च तक किन किन पदों का परिणाम घोषित हो सकता है। तो गोपाल सिंह खत्री साहब ने बताया कि स्टाफ नर्स, स्वास्थ्य विभाग के अन्य पदों, लैब टेक्नीशियन, सहायक और अन्य पदों के परिणाम घोषित हो सकते हैं। महिला सिपाही पद के लिए संशोधित परिणाम भी संभव है अगर हाई कोर्ट में परसेंटाइल तरीके से मोहर लग गई तो। तो उन्होंने ये चीज़ बताई है कि फीमेल कांस्टेबल का है वो संशोधित परिणाम हाई कोर्ट से मोहर लगने के बाद जारी किया जाएगा। इसके अलावा यहाँ पे देखो, हरियाणा कर्मचारी चयन आयोग करेगा महिला पुलिस सिपाही और क्लर्क के पदी, पदों के परिणाम में बदलाव। ये जो तीन प्रश्नों वाला मामला था तो ये वही है। तो आपने ये वीडियो यहाँ तक देखी, आपका बहुत बहुत धन्यवाद।